नमस्कार, मैं ANSHIKA GUPTA स्वागत करती हूँ आप सभी का IMS TODAY में। आज मेरे साथ मौजूद है मिस शीला चौधरी जी, जो यूपी पुलिस में DSP हैं। मैम, मैं आपका स्वागत करना चाहूँगी।
Thank you, thank you so much.
Ma'am, आपको एक उच्च पद पर जाने के लिए किन समस्याओं का सामना करना पड़ा, क्योंकि आप एक महिला हैं, इस नाते मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी।
मुझे, मैं शुरू से आपको बता देती हूँ कि मैं अपने घर में अपने माता-पिता की इकलौती संतान हूँ और मेरे फादर ने कभी भी पढ़ाई के लिए या जॉब में जाने के लिए कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया। उन्होंने उन्होंने मुझे हमेशा प्रोत्साहित किया और मैं यही चाहूँगी कि हर लड़की के माता-पिता, चाहे वो उस घर में अकेली है या चार पांच बहन भाई हैं, उन्हें हमेशा बेटियों को प्रोत्साहित ही करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए। उनको कभी भी ये नहीं कहना चाहिए कि तुम बेटी हो, लड़की हो, तो कल को तुम्हारी शादी हो जाएगी, अपने घर चली जाना। तो इस तरह से उन्हें हतोत्साहित नहीं करना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए, ताकि हमारी बेटियां भी आगे चल के अपना नाम रोशन करें। और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए मैं यही कहूँगी कि हर बेटी को इतना आगे बढ़ चढ़ कर जाना चाहिए कि दुनिया में वो बहुत अच्छे से एक परचम लहरा सकें।
आप सभी महिलाओं के लिए एक मोटिवेशन है, तो आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ समझती हैं?
मैं हर तरह से समझती हूँ कि एक आ, महिला या एक लड़की बिल्कुल पानी की तरह होती है कि पानी जो है वो जिसमें मिला दो उस जैसा हो जाता है। तो उसी तरह लड़कियों के साथ भी है, जब वो बेटी होती है तो बेटी का पूरा फ़र्ज निभाती है, उसी रूप में ढल जाती है। आगे चल के जब वो किसी की पत्नी बनती है तो उसी रूप में ढल जाती है। माँ होती है तो माँ के रूप में ढल जाती है। तो मैं तो यही कहूँगी कि परेशानियाँ बहुत आती हैं जीवन में, लेकिन जीवन में परेशानियों से डर के नहीं, डट कर उसका मुकाबला करना चाहिए। तभी उसका नाम मैं सही मायने में बताऊँगी कि वो नारी शक्ति है। अगर वो डट के मुकाबला नहीं कर पाई तो वो शक्ति उसकी छिन्न भिन्न हो गई।
आज वुमेन एम्पावरमेंट जैसे इवेंट्स की क्यों आवश्यकता है?
इसकी इसलिए आवश्यकता है मैम कि आप वैदिक काल से देख रहे होंगे कि उस समय से महिलाओं को, नारी को एक शक्ति के रूप में माना गया और हमेशा ये कहा गया कि देवतुल्य माना गया उसको। और ये कहा गया कि आपने सुना होगा कि जब किसी घर में बेटी का जन्म होता है तो कहते हैं लक्ष्मी आई है, या किसी घर में नवविवाहिता आती है तो ये कहा जाता है कि लक्ष्मी का आगमन हुआ है। कभी भी ये नहीं कहा जाता है अगर किसी के घर में बेटा हुआ है कि उस घर में कुबेर आए हैं या विष्णु का जन्म हुआ है, ये कभी नहीं कहा जाता। तो ये नारी का सम्मान ही है जो उसको हमेशा दिया जाता है और दिया जाना चाहिए। अब आप मेरे से उस चीज़ में क्या पूछना चाहेंगे कि सम्मान किस लिए है, क्यों आवश्यकता पड़ी हमें अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने की? वो इसलिए पड़ी कि शुरुआत से ही नारी को एक शक्ति के रूप में माना गया, जिसको वो हमारे पुरुष समाज ने उस शक्ति को छिन्न भिन्न कर दिया और उसको शक्ति के रूप में नहीं माना। उसको ना वो अधिकार दिए, ना उसको सम्मान दिया, ना उसको किसी तरह से मोटिवेट किया। अवेयरनेस के मामले में बहुत पीछे रहे कि हमें उसके क्या अधिकार हैं उसको बताना चाहिए, उसके संबंध में हमें उसे जागरूक करना चाहिए, उसे एक शक्ति के रूप में उसको मानना चाहिए, उसकी इज्जत करनी चाहिए। घर में आपने देखा होगा जब बहुत से परिवार ऐसे हैं जहाँ बेटी पैदा होती है तो सीधे से कह दिया जाता है एक अभिशाप पैदा हो गया, क्योंकि बेटी हो गई, ये एक बोझ है, बड़े होके दुनिया भर का इस पर खर्चा होगा। बेटा होगा तो बड़े ढोल नगाड़े सब बजेंगे, बड़ी मिठाइयाँ बांटी जाएंगी। क्यों? उस माँ से पूछिए जिसने दोनों को जन्म दिया है। उसी गर्भ से उसने बेटी को, उसी गर्भ से उसने बेटे को जन्म दिया, उसके लिए दोनों बराबर हैं। लेकिन कभी कभी वो ही माँ उन दोनों में फ़र्क करने लगती है कि ये बेटी है तो उसको बचपन में गुड़िया गुड्डे खेलने के लिए दे दी कि तुम्हें आगे चल के कुछ नहीं करना है, तुम्हारे लिए शिक्षा का कोई उपयोग नहीं है, तुम आगे चल के तुम्हारी शादी हो जाएगी, दूसरे घर में चले जाओगे। लेकिन जो बेटा है उसको हर तरह से मोटिवेट किया जाता है, उसको बढ़िया बढ़िया इलेक्ट्रॉनिक आइटम दिए जाते हैं, उसको खेलने कूदने का पूरा साधन दिए जाते हैं, कंट्रोल से बिल्कुल बाहर रखा जाता है बेटियों को, बाहर नहीं निकलोगी, बाहर निकलोगी तो तुम्हारे संग कुछ हो जाएगा, बाहर खेलने मत जाना, शाम को डर के इतना डर जाएंगे कि बाहर नहीं निकलने देती। वही डर आज की तारीख में इतना बना है कि आज बेटियां रात को देर से निकलने में डरती हैं कि उन्हें लगता है कहाँ पर कौन सा भेड़िया उनका इंतज़ार कर रहा होगा। आपने देखा निर्भया कांड में वही चीज़ हुई। तो इसलिए जो है हमें बेटियों को इतना ज़्यादा मोटिवेट कर देना चाहिए, उनके अंदर से डर निकाल देना चाहिए, हर तरह से उनका साथ देना चाहिए। अगर हम माँ बाप, भाई बहन, पास पड़ोसी, समाज पूरा साथ देगा तो ये बेटियां कितनी आगे चली जाएंगी और जो भेड़िए उनका इंतज़ार कर रहे हैं उनको नोचने के लिए, खाने के लिए, शायद वो बहुत पीछे हो जाएंगे और पस्त कर दिए जाएंगे।
अपना कीमती समय मुझे देने के लिए आपका शुक्रिया। कैमरा पर्सन विवेक पांडे के साथ मैं ANSHIKA GUPTA, IMS TODAY.